और अब खबर हनुमानगढ़ के रावतसर से है, जहां एक फैक्ट्री में ट्रक चालक और मजदूरों के बीच हुई कहासुनी खूनी संघर्ष में बदल गई। आपको बता दें कि सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची, लेकिन तब तक हमलावर फरार हो चुके थे। इस घटना में एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया है। आपको साथ ही बता दें कि हनुमानगढ़ रोड पर किसान कॉटन फैक्ट्री में गेहूं की थैलों की लोडिंग के लिए खड़े ट्रक चालक और मजदूरों में पहले कहासुनी हुई और जिस पर ट्रक चालक ने अपने साथियों को बुलाकर मजदूरों के साथ मारपीट शुरू कर दी। वहीं खूनी संघर्ष की सूचना मिलते ही कस्बे में हड़कंप मच गया।